जोई मैं आपके साथ चुर्वात करना चाहा रही हूं आप कहा रही है आपकी पार्टी कहा रही है कि भई फंड नहीं मिल रहा केंदर की तरफ से और इसको लेकर आप धर्ना दे रहे हैं कहां दिख्टा थे जिसकी वज़े से धर्ना देने की नौबत आई जी चित्रा जी पहले मैं आपको राम नवी का शुब कामना है सभी को दश्यकों को आस तक राम नवी का शुब कामना है ठीक है जोई जी बस मेरा नाम करेकर लिजेगा अरपे तार्या बोल रहे हूं जी रखी अपनी बात जी हम यह बोलने चाहरे है कि देखिए आज जो शाम को खतम हो जाएगा तो यह धर्णा देने के कारेंट कहीं सरा है जैसे पहली बात तो हमने बोला कि इतने जादा अभी पक्षिय को टार्गेट अगर देखेंगे बंगल में लास्ट 21 सीबियाई हुआ है एक किस महिने में और बार महिने में एक टो सब्याई इंकरी कर दिया गया सारे अपोजिशन के लीडर के खिलाब कोई भी एक लीडर दिखा यह तो चीजे आलग रखते हैं एडी की कारवाई जाच एजन्सियों की कारवाई एक सिकिन जाच कारवाई एडी ये थोड़ा अलग रखिये आज का मुद्दा धरने को लेकर और फंड ना मिलने को लेकर है तो ज़रा इस पर केंदृत रहते हैं आपने कहा कि आप लगातार आपकी सरकार प्रोटेस्ट कर र प्रोटेस्ट कर रहते हैं जाच कर दोड़ा है तो आपकी सर्फ फंड के खिला हो रहते हैं तो नहीं दे रहा है इन जास्टिस हो रहा है पंगल के साथ एक मात्र वाइस पंगाला जो मन्रेका का अभी भी पैसा नहीं मिला है एक सौदिन के जो लोग काम कट गरीब लोग उ लेकिन आज के दिन क्यूं आपने का लगातार हो रहा है अपने लगतार के बाद आप यह भी कह रही है कि यह दिन आपने क्यों चुना दिख्ये रामनवे में के दिन कोई धर्णा नहीं चुने गए है यह धर्णा का दिन इसलिए चुने गए है कि लगातार हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे है इसे बहुत हैं यह लगातार कैसे हुआ मैं मुझे यह समझाइए न यह तो अभी वह नहीं हुआ हुआ है नहीं हो रहा है तरा में बंगल में होते हैं राम नमी में है हाइज जोलूस निकालते हैं यह कोई नया चीज नहीं है किसी ने नहीं रोका किसी नहीं बात पलड़ गई मैं जलूस की बात ही नहीं कर रही मैं धरने की बात कर रही हूं जलूस की बात नहीं कर रही वो तो हर बार होता है लेकिन जो इस बार नया हो रहा है वो ममता दीदी धरना दे रही है रामनौमी के दिन यह नया हो रहा है आपके लिए आपकी पार्टी आपकी पार्टी ये सारे जन्यता जो है उसके लिए समान भाव से काम करती हैं किसी खास समुदाय के लिए खास काम अगर आपके लिए हर समुदाय बराबर है आप कह रही है ये इनका एजंडा है आपके लिए बीजेपी वालों का एजंडा है ठीक है बीजेपी वालों ने तो मताब दाइनरजी से नहीं कहा होगा कि आप एक काम कीजे इद पर छुट्टी देजे राम नमी पर छुट्टी बद दीजे ये तो आपकी सरकार ने सौब विवेक से किया यानि अपनी समझ से कि देखिए और पीता जी राम नमीमी में चुट्टी कभी भी विस पिंगॉल के कलेंडर में नहीं रहा है आज नहीं अज पहले से अगर आप देखेंगे ऐसा नहीं की राम नमीमी की चुट्टी बंद कर दिया गया राम नमीमी जब यहां पर लेफ्रां गॉवर्मेंट था अज यहां पर टीम सी गॉवर्मेंट आज भी नहीं दिया रहा है और ईद का चुट्टी पहले से बहला हो अगर भर्म की बात आ रही है तो आपको यह स्वरकार पर होने पर यह नहीं लगा कि आप ईद पर चुट्टी दे रहे हैं राम नमी भी लोगों की आस्ता से जुड है राम सब के देता है और राम को घर में हम लोग पूचते है सभी पूचते है यहां राम को भगवान मानने के लिए रास्ते में उतारने के जरूरत नहीं है हम लोग पूजा करते हैं मंदिर में घर पे कोई रास्ता में घर पे कोई रास्ता में घर पे कोई पूजा करते है मंदिर में जाते हैं, हम लोग घर में पूजा करते हैं, तो जो हमारे भाबनास्ता है, हमारी साथ जुरे हुए है, उलोग दिखाने के तो रस्ते प colony 1डर ले के दिखाने कर दो जुए होता है, ताजिया के साथ तो अलाउट है कि उस धर्म के अंदर ही आता है अच्छा तो यह आप कैसे मतलब धर्म की भी कोई अलब से पुस्तक है आपके सरकार में जो आपने पढ़ा हो जिसमें यह बता जाता हो कि इस धर्म में यह और जरूरी है तो लोग निकलते हैं इसमें जलूस चूह जरूरी नहीं है जो निकालने के लिए कौन मना किया अज पूरा बंगल में जो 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 चल रहे हैं वज़े Luck निन निकालने के लिए टीमसी ने निकाला अलग अलग पार्टी में के भी रेलिस हो रहें तो हम लगों ने किसी को मना तो नहीं कर सकते हैं जिनको अच्छा लगे मर्जी है तो मंताबंदी खुद बोलिए जिनको जुलूस निकालना है निकालिये लेकिन शांती पूरवत होना चाहिए कोई आशांत शुरूस निकालेघंग को ये विफे से निकाली विजह निकाला है और अबॉच की देक आइक को यहां पर शाष निकालना जरूरी नहीं है कि भी आप निकालनीं हाँ ऑपनी है तो अपनि पूजा सबसाथ में पूझा से ऑफ चरो कि अंत्र कि की किमें पूजर नहीं है कि पूजर नहीं करते हैं कि हमारे धार में हैं कि tightening T अगर जुलूस निकाल रहे तो उसमें क्या बुरब बुरी बात तो कुछ नहीं है सबी निकाल रहे हैं तो हम लोग उने रोका भी नहीं किसी जुलूस को पर राम नभी विकिल जुलूस तो हो ही रहे है बंगल में सब जबाब पर